दोस्तों आज की इस वीडियो में Flipkart के ऊपर बात करने वाले हैं। अगर गाइस बाय मिस्टेक से कोई Order कर देते हो या फिर कोई जानबूझ के कोई Order करते हो, बाद में चाहते हो कि मैं उसको Cancel कर दूं, तो आप किस टाइप से Flipkart पे आप कोई भी प्रोडक्ट को Order करने के बाद Cancel कर सकते हो, आज की इस वीडियो में यही बात करेंगे। और बहुत सारे लोगों को वहाँ पे Cancel का ऑप्शन नहीं शो करता है, उसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, किस तरीके से आप किसी भी Order को Cancel कैसे कर सकते हैं। तो देखो यार, यहाँ पर मैंने अपना Flipkart शॉपिंग ऐप को ओपन कर लिया हूँ एंड आपको मैं डिटेल में समझा देता हूँ। तो गाइस देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, मैंने एक वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक Order किया था, उसको मैं Cancel करने वाला हूं। तो देखो गाइस, आपको सिंपल सा उंगली को इस राइट साइड में स्वाइप करना है, ठीक है। आप प्रोडक्ट को देखने के लिए इस राइट साइड में स्वाइप करोगे ना, उसके बाद आपको my order दिख जाएगा, चार या फिर पाँच नंबर के नीचे में देख सकते हैं। यहाँ पे my order का ऑप्शन पे क्लिक कीजिए आप सिंपल सा।
सो गाइस आपका जैसे मैं अपने Order पे क्लिक करते हूँ my order पे, उसके बाद आपका पास्ट में जितने भी आप Order किए थे पहले, जितने भी छः महीना पहले या फिर साल भर पहले, सारे Order शो करते हैं। और जो Order आप Cancel करना चाहते हो वो आपको ऊपर में ही शो कर जाएगा, ठीक है। लेटेस्ट Order आपको ऊपर में शो करता है, उस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपका अपना प्रोडक्ट पे आ जाने के बाद देखो गाइस, ये दो सौ two hundred seven four rupees का है, ठीक है। आप इजीली Cancel का ऑप्शन पे क्लिक करके Cancel कर सकते हैं। बट बहुत सारे लोगों को यहाँ पे Cancel का ऑप्शन नहीं दिखता है। क्या होता है कि वो शिफ्ट हो जाने के कारण Cancel का ऑप्शन नहीं दिख पाता है, तो वो भी मैं बताऊंगा। तो अगर आपको Cancel का ऑप्शन दिख रहा है तो इजीली Cancel पे क्लिक कीजिए एंड आपको यहाँ पे Cancel Order पे क्लिक करना है उसके बाद, ठीक है। यहाँ पे दो दो ऑप्शन दिखता है, तो Cancel Order पे क्लिक कीजिए सेकंड वाले पे। और थोड़ा सा वेट करने के बाद आपको यहाँ पे कोई सा भी रीजन सेलेक्ट करने के लिए बोलता है, आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कोई किसी पे भी एक क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे कमेंट में कुछ भी लिखना पड़ता है गाइस, आप डिस्क्राइब कर सकते हैं कि मुझे प्रोडक्ट अच्छा नहीं लगा या फिर ओके not bad, ये कुछ भी आप इंग्लिश या फिर हिंदी में भी लिख सकते हैं, आप अपने हिसाब से लिख लेना। या फिर यहाँ पे कुछ भी रैंडम लिख दोगे वो भी फ़र्क नहीं पड़ता है, आपका Cancel हो जाएगा सिंपल सा। इजीली सबमिट पे क्लिक कीजिए और देखो गाइस Cancel कंफर्म हो गया है, यहाँ पे कैंसिलेशन कंफर्म। इजीली स्टेटस पे क्लिक करके देखो और आपका यहाँ पे Order Cancel दिख रहा है। तो आप इस टाइप से Cancel तो कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको Cancel का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए एक और वीडियो लाऊंगा पार्ट टू, जिसमें आपको बताऊंगा कि Cancel का ऑप्शन नहीं शो कर रहा है तो फिर भी आप Cancel कैसे कर सकते हैं शिफ्ट हो जाने के बाद। आप हमें कमेंट कीजिए।